हेल्लो एवरिवन वेल्कम टू ओफिस अजड़ा ट्विंटीफोर सेवन दिस एची आरती और अर्थम दुबारों मिल चुक है हमारे टेन मिनिट्स कॉंसेप्ट शो पी जहां पर हमने बहुत सारे कॉंसेप्ट को कवर कर लिया है आपके एबी एफम के चाप्टर का जो एक स् कॉंसेप्ट से जो हमें एक बार में समझ नहीं आते हैं और उस पर अगर स्पेशली कोश्टन्स आ गए के स्टेडी जा गया और नियूम्रिकल्स आ गया तो आपके लिए ये शो बहुत हेल्फुल है अगर आपको नॉर्मली नहीं समझ आता है तो यहां पर आपा केस को बा पार्ट भी क्या था तो जब भी आप काल्कुलेशन्स करें तो आ रिक्वेस्ट यू प्लीज काल्कुलेटर लेके बैठें कर दो एक्जाम में आपको यही चीज है जो आपको फुल मांक्स दिलाने वाली है क्योंकि जितना जादा आपको काल्कुलेटर स्पीड होगा जित आपकी लिए अच्छा होने वाले हैं तो चलिए शुरू करते हमरा आज का टॉपिक डाट इस अकाउंटिंग रेट और रिटन यहां पर हम बात करने वाले हैं यह एक ऐसा रिटन हम फाइंड आउट करने वाले हैं यहां पर जहां पर हम कंसिडर करेंगे जो बिजनेस में स रिटन चलिए तो जली सब लेते और में देखेंगे कोशन कैसे आते हो इसे सौल करना भी सीख लेंगे तो यहां पें शॉट इसका मतलब यही है दा ए आर्र मेतर इन वर्स estimating the revenue and expenses for years and to find out the average rate of return which can be considered as the rate for appraising the investments ultimately यही कहना चाहर है कि business में जो भी income हो रहे जो भी expenses हो रहे उनकी help से उनको सालो सालो में income होने वाली है that is our profit उसकी help चम यहां निकाले वाले है कि हमें क्रिटना return मिलने वाला है तो यहां पर जो formula use होता है वो होता है total profit divided by number of years यह whole divided होता है याद रखिएगा यह whole divided होता है by average investments or initial investments correct तो ऐसे हमें calculate करना पड़ता है हमारा ARR चलिए तो जाद़ दाइवेस नहीं करेंगे इसको अच्छे से समझेंगे with the help of examples because exam में आपको numerical paper आपको ज्यादा इससे पूठा जा सकता है आईए शुरू करते हमारा first question जहां पर बोला गया है अब project requiring an investment of 10 lakh yields profit after tax and depreciation which is as follows year 1, 2, 3, 4, 5 5 years के हमें यहां पर profit after tax and depreciation दिया हुआ है बदब यह आपका total final profit है जिसमें tax भी जा चुका है और depreciation भी लग चुका है that is first year में 50 मिला है second पे 75, third पे 1,25, fourth पे 1,30 and fifth पे 80,000 आप जब exam में बैठे तो एक बार थोड़ा से रफ काल्कुलेट कर लिए ज़ेगा कि जो total है वो इतना ही है कि नहीं that is 50 plus 75 plus 125 plus 130 plus 80 yes मतब यह total हमारा सही है आगे क्या पूचा है suppose further that the end of the fifth year the plant and machinery of the project can be sold for 80,000 determine the accounting rate of return यहाँ पे हमें बताना है accounting rate of return याद रिके यहाँ पर जो हम formula अभी उस करने वाले है वो यह वाला ही रहने वाला है but यहाँ पर हम initial investment लेंगे ना कि average investment आप average से भी calculate कर सकते हैं या फिर initial से भी कर सकते हैं कि दोनों का calculation थोड़ा से different होता है ठीके चली तो यहाँ पर हम कवर करेंगे initial investment को यहाँ पर आई यहाँ पर ARR calculate करने के लिए हम नहीं देख लिया क्या बोला गया था सबसे पहले total profit divided by number of years तो यह total profit divided by number of years जो कि whole divided by होने वाला है initial investment से तो यहाँ पर सबसे पहले जो हमारा numerator है इसे हम solve कर लेते हैं आई यहाँ पर numerator जो हमें बोल रहा है उसके according हमारा total profit यह टेबल में आप देखेंगे तो कितना है total profit is your 4,60,000 correct total that is 4,60,000 this will be divided by one two three four five this will be divided by five now initial investment is how much initial investment is your 10,00,000 initial investment is your 10,00,000 so क्या हो जाएगे यह whole divided by होने वाला है 10,00,000 है जो से आपको मिलने वाला है कितना rate of return है जब से बहले हम numerator को solve कर लेते हैं 4,60, 4,60 divided by five यहाँ पर आपको मिलने वाला है 92,000 यहाँ पर आपको मिलने वाला है 92,000 और divided by 10,00,000 पर यहाँ रखेगा यहाँ पर पर सेंट पर बताना है जब भी पूचा जाए आपको rate जब भी आपको पूचा जाए rate ना उसका मतलब होता है पर सेंट में आपको बताना है तो यहाँ पर जब आप 92,000 डिवाइड बाइड बाइड करेंगे जब का आपका आंसर आएगा ना वो आएगा 0.092 और हमें यहाँ पे rate of return बताना है तो आपको डिवाई करना पर जाएगा with 100 जैसे आप into 100 करेंगे तो यह हो जाएगा 9.2 पर सेंट याद रखेगा यह है आपका ARR ऐसे आपको एक्जाम में कालकुलेट करना है नाव आई थेंक आपको समझ आ गया होगा क्या हो रहा है ARR जो हम जितना भी जो investment कर रहे हैं आज के दिन उससे हमें future में कितने profits होने वाले हैं उनको हमने क्या add उसको divided by किया जितने numbers हमने expect किया है उससे वो whole divided by कर देते हैं हम लोग जो आज हम investment कर रहे हैं तो हर साल हमें जो एक accounting rate of return जो हम इससे expect कर सकते हैं वो है हमारा 9.2 परसें overall यही बोलना चाह रहा है यहां पर आके चली तो यह तो एक बेव होता है आपका solve करने का अब दूसरा यहां पर यह जो एक second आपको दिया हम average investment तो नहीं कर रहे हैं इसके अलावा अगर आपको पूछ लिया जाए annual basis तो हम करने वाले हैं अब annual basis पे ARR calculate आई यह पटते हैं कॉस्चिन suppose A limited is going to invest in a project of some three lakh having a life of spent three years life इतनी बोली है तीन साल बोली है उसके बाद यहां पर salvage value दिया हुए machine का जो machine हम खरीद रहे थे 90,000 की the profit before depreciation for each year is 150,000 calculate the ARR on annual basis अब यह जो ARR है यह हमें पूरे साल का एक बार में निकालना ही नहीं बोला है हर साल का calculate करने बोला है तो इसे कैसे calculate करेंगे आई सबसे पहले यहां पर आपको बिनाना पड़ जाए का year that is one two three correct यही बोला गया और हमें क्या बताया गया है कि तो profit before depreciation मतलब profit before depreciation आपको दिए हुआ है कितना यहां पे यहां पे दिया हुआ है को सबसे पदेला है हमारा डेप्रीसेशन हटेगा to हमें यहां पे पता है की यह पे अपनी जो मасीन पेंवें इंविस्ट्री लाग ऐग er ओर यह दिन साले साहएंस का लाइफ आइप लाइप देयां गुपाएं तो क्या हम डेप्री हैं स्यूं केसे कर सकते हैं हमें तो पता ही है कैसे आते है डेप्रीसियेशन इक्वल टू थ्री लाक लाइफ बोली है सेल्वेज वाल्यू बोला गेर दाट इस 90,000 क्योंकि यह जो मैठ अहां पर आप देख रहे हैं जो गिवन अमाउंट है जो गिवन फिगर से वो हमें डिनोट कर रहे हैं कि हमें यूज करना है यूज करना है विच मैठ डब्लू डीव एसलम और यूनिट्स ऑफ प्रोडेक्शन मैठ बताएगा मुझे यह आप बताएंगे कि हमने यहां पर डेप्रेशिएशन कौन से मैठेट से काल् यह बता ने खको की है जो डेप्रेशिएशन में ऐं क्यालकुलिट कर नहीं हूं वह यह तीन में से कौनसे मेठट को मैंने यूस किया है करIT चलिए अ जबताग मैं है ″ुपिप्रेशिएशन मोला है वह सेवींडी थाऊजन तो बना लेते हैं यहां पर हम कॉलम डेप्रेसि पूर जो हमारा डेप्रिसेशन उसे डेप्रिसेशन चला जाएगा तो क्या होगा profit after depreciation करेक्ट तो क्या हो जाएगा 150-70 कर देंगे तो हो जाएगा यह 80,000 और यह 80,000 तो आपको सालो साल मिलने वाला है साल में तब तीन साल है यहां पर हम कवरी करें जी साल थेन साल में हम यह देपरीशेशन के बात जो प्रॉफिट मिलने वाला है वह ए दी थार्फिशंड आपने कीड गवड्रा इचल तो यहां पर हमें कैल्कुलेट करना है हर साल का कोश्चन ने किया पूचा है आन्नवल पे यहां पे ARR लगाने के लिए आपको चाहिए है यहां पे कितना अमाउंट आएगा depreciation minus करने के बाद तो तोड़ी से अलग से लेते हैं चली तो यहां पर हम calculate कर लेते हैं I hope आजाए हमारा calculations तो यहां पे जब आपकी closing opening माली जे एक साइब और एक है आपकी यहां पे closing यह हमारे यह acid की value तो जब खरीद के लाए थे तब तो थी यह 3 lakh इस पे हमें depreciation लग गया है 70,000 तो 3 lakh minus 70 is 2,30 closing 2,30 दिखेगा यही आपका next year का opening भी होने वाला है 2,30 इसमें again depreciation कितना minus कर रहे हम लोग 70,000 that is 1,60 अगें यह next year का होने वाला आप लोगों का opening और इसमें अगें आपको depreciation लग जाएगा 70 that is 90,000 इतना clear है I hope it not clear हो अप लोगों को I hope it not clear हो आप लोगों को चलिए तो अब यहां पे finally आगया हमारा ARR calculate करने का देखें यह तो आपको मुझे बताना है कि यह कौन सा method यहां पे यूज किया है that is SLM है कि WDVA यह units of production method तो यह part का answer आपको मुझे देना है because यह आपको अल्रेडी पता है okay हमने यह जाएब में अल्रेडी पढ़ा हुआ है especially पूरा चाप्टर कंप्लीट करते हैं for further calculations में आप थोड़ी सी space बना लेती हूँ इसको हटा के I hope यहां तक आप calculate करना सीख गए होंगे कि profit after depreciation लगेगा हमें for calculating ARR और यह ARR कैसा रहने वाला है यह आपका हर एक साल का रहने वाला है that is your annual basis इस पर calculate होगा तो जब first year का ARR आप से पूछा जाएगा तो आप क्या बताएंगे यहां पर आप यहां करेंगे जो आपका profit after depreciation है that is 80,000 divided by 3,00,000 that is your opening आपको क्या बता था परसेंट में रहता है परसेंट से मैसे ही जब आप सेकेंड डियर का पूछा जाएगा आपसे तो यह हो जाएगा 80,000 divided by 2,30,000 यहां रखेगा 100 यहां पर आपको दिखने रहा है पर आपके calculation में हमेशा 100 होना चाहिए तो हम उसे परसेंटेज में ही बताते हैं निक्स रेको होने वाल आपका 34.78 परसेंट यह परसेंट नीच आगे और थर्ड यह का अगर मैं यहां थोड़ा समने लिख दिया जब आप इसे करेंगे तो आपका अंसर आजाएगा 50 परसेंट तो यह आन्माल बेसेंट में आपका आपको समझ आ गया होगा नहीं समझ आ तक दुबारा रिवाइन करके देखिए आपको समझ आने लग जाएगा और जैसे हमारे बस आपको जाना है अड़ा 24 7 की साइट में यहां पर आप जाएंगे तो यहां पर CIB 2024 नेवेंबर में आप लोगों के लिए बाचिस अलड़ी आज चुकी है बस यहां पर जा के आपको इंड्रोल कर लेना है और याद रखिएगा जो आपको मार्सिम डिसकांट है वह आप को मिलता है विता कोड दाट इस वाइ यहां पर आपको दो बाचिस तो दिख रही है बट अगर आप मुझसे पूछते हैं कि माम यह बाचिस और यह जो महा पाक है इसमें क्या डिफरेंट और हमें आच्छली क्या लेना चाहिए तब आपको बता दू कि जो यह बाचिस है यह जरूर कॉम्प्रिहांसिव बाचिस है हर चीज कवर होगी बस वह कवर हुई और बाचिस खतम बट जब आप इंडोल करते हैं ना महा पाक 2.0 में जाके C.I.B. च.I.B. में तो यहां पर आपको यह बाचिस तो मिलती ही मिलती है इसके बाद जाब के क्राश कोर्स आते व मौक टेस्ट गिरिगी लिएविलिटी यूसपीलिटी आपको यहां 예सली मिल जाती है उसके बार जाब के टी आपके साथ हमेशा बनेरहते हैं अ Мेशा मतलब हमेशा प्रज़र करेंग पर गढ़ को बार बार भाचिस पूर्चेस करणी पड़ती है और कई रसा हो कि हमको औ 10-15 दिन बात पता चल रहा है तो अल्यडे हम syllabus से बहुत पीछे हो जाते हैं तो इस ultimate की आप जाए और यह महापक 2.0 में आप इंड्रोई कर लीजए क्योंकि यहां पे जो भी new new आप लोगों के लिए आते रहेगा till exams हर चीज आपको यहां पे एक बार invest करने पर ही मिलने वाली है याद रिखेगा यहां पर आपको कोड लगाना पढ़ता है वाई 895 तभी जाकर आपको यहां मिलता है maximum से maximum discount I hope आज आपका ARR भी clear हो गया होगा अगर अगर यह session helpful लगा होगा तो please like करिएगा share कर दीजेगा subscribe करे लिजेगा हमारे ओफिसेजदा 24 7 के YouTube चैनल को ताकि जो भी new new updates आती ही आपको हमेशा तुरंत मिलती रहे thank you for watching